हेलो एवरिवन कैसे आप सब भी आशा करती हूं आप लोग बढ़िया होंगे काफी दिनों के बाद आज आप लोग से मेरी मुलाकात हो रही है तो आज मैं आपके साथ अपने आप कोई भी रूटीन शेयर नहीं करने वाली हूँ आज मैं आप लोगे साथ शेयर करूंगे बह बज़ भी है डिलिशियस है जो कि सब को बहुत ज़ादा पसंद आने वाली है और दा में चीज है यह है हि जो बच्य खाते नहीं है आप इस रिचिपे से उसको बहुत अचानी तरीके से हम उसको खिला सकते हैं तो मेरे बच्चे को पालग तो बिलकुल भी पसंद नहीं है बढ़ों का भी बहुत ही फेवरेट एक सेंट्विच की रेसिपी शियर करूंगी जो की बनेगा पालक और कॉंड से तो चलिए रेसिपी के शुरुआत करते हैं पालक स्वीट कॉंड सेंड्विच लेट स्चार्टेट तो यहां देखें यहां मैंने पालक की पत्तियों को मैं अधा चबमच की करीब मैं इस पर बटर का यूज किया है हम पैन में थोड़ा सा देल भी डाल रहे हैं और साथी में मैं इस पर बटर भी आइड कर दे रही हूं अकर डारेट में बटर डालूंगी तो वह जल्ले का डर रहता है अब बटर को मैं अच्छे से मिल्ट कर लें आ अब मैंह ने चारव चार में लेसं कीगळी एसको मैंने काट लिया है इस auस्थे से हम रोष्ट कर लेंगे अच्छे से रोस्ट हो चुका अब अब इसमें डाल यहां यह देखिए स्वीच कॉण। अब इसमें डालग डाल दे रहे हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे लैसुन डलने की वज़ए से जो है इसकी खुश्पू बहुत अच्छी आ लिया और फ्लेवर तो बहुत अच्छा लगता है पालक के साथ लैसुन का कर दॉड कि अच्छे से मिक्स हो चुका है सिस नामक यह घृए जो हम अच्का यह सॉफ्ट हो जाया तक आप साधर। नमक डालि ए पिसको मिक्स करते हैं और फिर हम इसे धक्र कर थोड़ी देर के लिए पकाते हैं जब तक की बालक颯ु एक्दम सॉफ्टन हो जाया पालक जो अच्छे से गल चुका है अब हम इसमें डालेंगे दूद्र और इसमें डालूंगे ठेर सारा चीज दोनों का यूज किया है बहुत ही यमी टेश्ट देने के लिए क्योंकि बच्चों को चीज बहुत ज़्यादा पसंद है इसमें देखी मैंने ठेर सारा चीज इसमें मैंने स्लाइस चीज और डाइस चीज दोनों का यूज किया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको सूपने तक ड्राइ होने तक हम इसको चलाते रहेंगे इसमें जा रहा है थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और धेर सारा और यानो इसका फ्लेवर बहुत ही यमी हो जाएगा अब इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे जब तक ही जो यह एकदम ट्राइना हो जाएग अब यह अब यह जो प्राइब हो चुका है गयास को बंग कर देते हैं अब हमने के बड़ ब्रेड और इस तरीके से जो हमने यह मिक्सर बनाया है हम इसको अच्छे से स्प्रेट कर देते हैं आप चाहित ऊपर से एक चीज स्लाइज दे सकते हैं लेकिन चीजस में जादा इसलिए मैंने चीज नहीं दिया है का दिसमें बटर दोनों साइड अच्छे साम इसमें बटर लगाएंगे और हल्का गोल्डेन ब्राउन होने तक हम इसको सेक लेते हैं अच्छे से सिख चुका है दोनों तरफ से अधिए बसको हम निकाल लेते हैं इसी तरीके सम दूसर कर देते हैं हमारा सेंडविच बनकर देखिए बिल्कुल रड़ी है आई इसको कट करके आपको दिखा रहे हैं यह देखिए दिलिशियस स्पिनेच कॉर्ण सेंडविच इस रेड़ी टू सर्फ तो कैसे लगी रेसिपी मुझे कामेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा बहुत ही हल्दी मजिदार रेसिपी तो चलिए तब तक के लिए इसा आप बच्छों के टिफिन वॉक्स में दे सकते हैं स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं सोबे ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं तो इससे भी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीचेगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए और